Hi guys welcome back to FinLife तो आज हम IGARISHI MOTORS के बारे में बात करने वाले हैं। उसी के साथ ही आज आपने देखा कि सुबह एक घंटे का हमारा सेशंस था, जिसके अंदर अनूप झुंझुनवाला जी ने आपको स्टॉक मार्केट्स के बारे में बताया था और इंट्राडे ट्रेडिंग कैसे कर सकते हैं और एक सॉफ्टवेयर का ट्यूटोरियल दिया था कि किस तरह वो यूज़ कर सकते हैं प्रॉफिटेबिलिटी कमाने के लिए। तो अगर आप ऐसे सेशन और चाहते हैं तो आप मेंशन कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में, डिटेल्स में हमको बता सकते हैं। इसी के साथ ही हम आपको IGARISHI MOTORS के बारे में आज बताना स्टार्ट करते हैं। तो अगर IGARISHI MOTORS के बारे में देखें तो वो एक कंपनी है जो ऑटो सेक्टर में है, ऑटो पार्ट्स में है और कंपनी का मार्केट कैप देखें तो अभी 618 करोड़ के आसपास है। और जब हमने एक साल पहले वीडियो बनाई थी स्टॉक की, तब उस समय 1114 करोड़ का मार्केट कैप था। तो करेक्ट करके प्राइस इसका 355 से करंटली 208, 210 के आसपास चल रहा है। तो कंपनी बढ़िया है, काफ़ी सॉलिड कंपनी है, क्योंकि कंपनी में 670 करोड़ के असेट्स हैं और डेट फ्री कंपनी है लगभग। तो दैट्स अ वंडरफुल थिंग। और कंपनी का अगर हम बुक वैल्यू की बात करें तो 134 रुपीज़ की कंपनी की बुक वैल्यू है। असेट बेस मैं आपको बता ही चुका हूँ, 670 करोड़ का असेट बेस है। कंपनी 2.5% का dividend on a yearly basis देती है और इंस्टीट्यूशनल और म्यूचुअल फंड होल्डिंग देखें तो वो 13% के आसपास है। कंपनी की SALES 2019 में आपकी 586 रुपीज़ आई थी, जो 2018 से हल्की सी घट गई थी, मेजरली बिकॉज जो ऑटो सेक्टर में दिक्कत आ रही थी उस वजह से। IGARISHI MOTORS का भी रेट गिरा है। इसी तरह बहुत मेजर कंपनीज हैं, टाटा मोटर्स, मारुति, आइशर, इन सब के भी रेट काफ़ी करेक्ट करे हैं। तो कंपनी करंट लेवल्स पे अगर देखें तो इसका अर्निंग पर शेयर 2019 में आया था आपका 18.24 का, और हम एक्सपेक्ट करते हैं कि अगर ऐसी ग्रोथ करती रहे, क्योंकि ग्रोथ तो कंपनी की आ रही है 2015 से 2019 में कंपनी की जो अर्निंग पर शेयर की ग्रोथ आई है वो 4% की आई है, और हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि कंपनी अच्छे रिटर्न्स दे सकती है आगे आने वाले समय में, क्योंकि जो कंपनी की ग्रोथ रेट और मिनिमम मैक्सिमम पीई अगर देखें हम तो वो ट्रेड करता है बिटवीन 14.86 एंड 38.35 का, जो मिनिमम और मैक्सिमम पीई रेंज है कंपनी का। तो उस हिसाब से हम एक्सपेक्ट करते हैं कि स्टॉक का रेट आपका लगभग 350 से लेकर 800 रुपये तक हो सकता है अगले आने वाले 5 सालों में। ये हमने कैलकुलेट करा है सिंपली मल्टीप्लाई करके मिनिमम पीई को by the future expected earning per share जो 22.26 का निकल के आया है 2024 का, और मैक्सिमम रेट हमने ऐसे निकाला है बाय मल्टीप्लाइंग मैक्सिमम पीई जिसके अंदर स्टॉक ट्रेड करता है जो 38.45 का है multiplied by future expected earning per share of 22.26। तो इस हिसाब से हमने फ्यूचर रेट निकाला है इसका। कंपनी के OAUDITORS भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, बीएसआर कंपनी है, टॉप 10 OAUDITORS इन इंडिया में आते हैं ये, तो इसलिए कंपनी एथिकल भी काफ़ी है और आगे काफ़ी अच्छी ग्रोथ दिखा सकती है। करंट लेवल्स और करंट प्राइसेस काफ़ी अच्छे हैं स्टॉक का, जिसमें आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। सो यही बताना चाहता था मैं आज की वीडियो में। अगर सब्सक्राइब नहीं करा है तो click on the subscribe button and the bell icon, जिससे आपको ऐसी वीडियोस मिलती रहे। प्लस यूडेमी पे आप हमारे कोर्सेज देख सकते हैं जहाँ पर आपको और डिटेल्स मिले और किस तरह आपको इन्वेस्टिंग स्टार्ट करनी है, तो उसका लिंक नीचे कमेंट बॉक्स में होएगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में होएगा, आप वहाँ से देख सकते हैं। Signing off, Siddhant Goyal from FinLife. Happy investing and stay safe.